हेलो गाइस, मैं अंकुर आप सभी का स्वागत करता हूं एक नई वीडियो में। इस वीडियो में गाइस हम रिव्यू करने वाले हैं राशि पेरिफेरल लिमिटेड आईपीओ के बारे में, जिसको आप आरपी टेक भी बोल सकते हो। गाइस डिटेल रिव्यू करेंगे इस वीडियो में, जानेंगे इसके बिजनेस, फाइनेंशियल्स, करंट मार्केट में डिमांड, ग्रे मार्केट में डिमांड और क्या ये IPO long term, short term या फिर लिस्टिंग इनके लिहाज से सेफ है नहीं है, सब कुछ इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे। तो गाइस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा ताकि आपको सारी जानकारी समझ में आ सके और आप इस दी हुई जानकारी का फायदा उठा के अपने लिए सेफ और बढ़िया डिसीजन बना सको। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट करते हैं इस इंपॉर्टेंट डिटेल से कि guys ALPEX solar limited IPO का हमने डिटेल रिव्यू कर दिया है। 150% से ज़्यादा ग्रे मार्केट में डिमांड निकलता दिख रहा है। बहुत ही शानदार एसएमई कैटेगरी का आईपीओ है, इसका डिटेल रिव्यू जरूर जाके देखना। साथ में आपने द पार्क होटल का भी नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, जाके डिटेल रिव्यू वाली वीडियो जरूर देख लेना। अब आगे बढ़ते गाइस और आरपी टेक के important dates and important details जान लेते हैं, फिर हम इसके बिजनेस फाइनेंशियल्स की बात करेंगे। गाइस आईपीओ सेवेंथ ऑफ फरवरी को ओपन होने वाला है, नाइन्थ ऑफ फरवरी को इसकी closing date, allotment date twelfth of February को और लिस्टिंग डेट इसकी फोर्टीन ऑफ फेब को रहने वाली है। स्टैंडर्ड फेस वैल्यू पे ना आके स्प्लिट हुआ है इसका फेस वैल्यू और फाइव रुपीज की फेस वैल्यू पे थ्री वन वन यानी कि तीन सौ ग्यारह रुपए का प्राइस बन आया है। आईपीओ का साइज करीब सिक्स हंड्रेड करोड़ का है, जो कि पूरा का पूरा फ्रेश इश्यू है और ये एक पॉजिटिव बात है, ठीक है। तो यहाँ पे साइज एक तो छोटा होना, सिक्स हंड्रेड करोड़ का आईपीओ बड़ा साइज में नहीं आएगा और पूरा का पूरा फ्रेश इश्यू होना ये एक पॉजिटिव बात है, ठीक है। यहाँ पे गाइस लिंक इन टाइम इसका रजिस्टर रखा गया और थर्टी फाइव परसेंट कोटा रिटेलर्स के लिए रखा गया है, जिसमें करीब one lakh forty thousand six seventy five application retailers के लिए, fourteen hundred thirty five application small H N I और two thousand eight hundred seventy one application big H N I के लिए रिजर्व रखे गए हैं। अब हम इस कंपनी का बिजनेस देख लेते हैं, कंपनी का बिजनेस कैसा है। तो गाइस सबसे पहले बता दूं, ये कंपनी जो है वो नाइनटीन एटी नाइन में इनकॉर्पोरेट हुई थी, यानी कि कंपनी का बहुत ही अच्छा खासा एक्सपीरियंस है अपने बिजनेस में। कंपनी इंडिया में ग्लोबल ब्रांड्स के प्रोडक्ट को डिस्ट्रीब्यूट करती है। अगर जो आपको सिंपल सी भाषा में समझाऊं तो गाइस कंपनी जो है करीब बावन ग्लोबल ब्रांड, जिसमें से काफी सारे फेमस ब्रांड है, देख लो यहाँ पे एएमडी हो गया, डेल हो गया, फिटबिट हो गया, गूगल हो गया, HP, Intel, LG, Lenovo, Philips, Samsung, SanDisk, ठीक है, तोशिबा और कई सारे नाम आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे गाइस बावन से ज्यादा ब्रांड्स के ग्लोबली प्रोडक्ट ये इंडिया में सेल करता है। जैसे मान लो लेनोवो चाइना की कंपनी है, चाइना में मैन्युफैक्चरिंग, इसके लैपटॉप, डेस्कटॉप सारा कुछ होता है, वहां से ये खुद आके ना सेल करने के बजाय ऐसी किसी कंपनी को दे देती है अपना डिस्ट्रीब्यूशन के लिए डील, और ये वहां से लाके इंडिया में पूरा सेल करते हैं पूरे एक नेटवर्क के थ्रू, ठीक है। ऐसे ही दूसरे ब्रांड्स भी करते हैं, जैसे कि आपके सामने है ग्राफिक कार्ड जो कि इंडिया में सेल करता है, ये सेम ही, ठीक है। इसके साथ आप देख लो माउस हो गया, हेडफोन हो गया लॉजिटेक ब्रांड का। इसके साथ आप पीसी देख लो यहाँ पे लेनोवो के, इवन बैग्स भी सेल करती हैं। मतलब उस कंपनी के जो भी प्रोडक्ट हैं वो सब कुछ। गूगल की बात करें तो गूगल का क्रोमकास्ट थ्री हो गया जो यूज होता है, उसके साथ ही जो गूगल के दूसरे प्रोडक्ट हैं वो भी ये कंपनी इंडिया में सेल करती है, ठीक है। तो कंपनी डिस्ट्रीब्यूट करती है दूसरी कंट्री से दूसरे जो ब्रांड्स हैं उनका प्रोडक्ट लाके इंडिया में। ये इसका सिंपल सा बिजनेस है। और इस 30 सितंबर 2023 तक राशि पेरिफेरल का डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है, उसमें करीब 52 ग्लोबल टेक्नोलॉजी ब्रांड आ जाते हैं, 50 ब्रांचेज हैं इनके इंडिया में, 63 वेयर हाउस है अक्रॉस इंडिया, 8657 डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं करीब 680 लोकेशंस पे, और ये 28 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी में इंडिया के नेटवर्क इनका प्रेजेंस रखता है। इसी डेट के हिसाब से करीब 1433 एम्प्लॉय इस कंपनी में देखने को मिल रहा है। तो कंपनी का जो बिजनेस है बढ़िया है, कंपनी का ये बिजनेस फ्यूचर में सस्टेनेबल भी है, अच्छा करता हुआ दिखेगा और करंट में एक्सपीरियंस अच्छा खासा है इसके पास। तो देखो कभी भी ये सेलिंग जो है इन प्रोडक्ट की बंद नहीं होने वाली है, आगे फ्यूचर में बढ़ना ही है, कम नहीं होना है। तो अगर जो कोई ब्रांड स्ट्रांगली प्रेजेंस रखता है तो वो अच्छा करता हुआ लॉन्ग में भी दिख जाएगा। तो सबसे पहले तो फाइनेंशियल दे लेते हैं, इस कंपनी के पास एक्सपीरियंस तो है, तो क्या एक्चुअल में पैसा बना रहे हैं या नहीं बना रहे हैं, उससे सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो गाइस I hope आपको बिजनेस समझ में आ गया होगा। बिजनेस अगर जो समझ में आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। छोटी छोटी डिटेल्स आपको बताने के पहले काफी ज्यादा हार्डवर्क हम करते हैं। अब इसके फाइनेंशियल्स की बात करें गाइस, तो इसके फाइनेंशियल्स के बारे में डिस्कस करने से जस्ट पहले आपको बता दूं कि अगर जो आपको भी फाइनेंशियल सही करने हैं तो ये टेलीग्राम चैनल आपको जरूर ज्वाइन करना चाहिए। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाने वाला है नंबर एक पे। देख लो ये कल के दिन का है, बहुत ही छोटे गेन का डिसेंट सा लेवल बैंक निफ्टी में, उसके साथ ही देख लो कई सारे स्विंग लेवल। उसके पहले का देख लो यहाँ पे आप रिलायंस का लेवल, कई सारे इंट्राडे लेवल, उसके पहले देख लो यहाँ पे जैकपॉट गेन वाले लेवल 200 पॉइंट तक का गेन, प्रॉपर सपोर्ट ऑडियो का यहाँ पे देख लो 900 पॉइंट तक गेन। तो आपको regularly Nifty, bank Nifty, stock option, intraday, swing call, personal call, learning के लिए ऑडियो सपोर्ट, टेक सपोर्ट और बहुत सारी चीजें देखने को मिल जाती है। डिस्क्रिप्शन में इसका नंबर एक पे लिंक है, ज्वाइन कर लो आप। और अगर आपको ये सारी चीजें नहीं चाहिए, आपको सिर्फ आईपीओ चाहिए, उसकी इंपॉर्टेंट न्यूज चाहिए, जीएमपी सब्सक्रिप्शन डेटा, तो आपको नंबर दो का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। टेलीग्राम चैनल है, वहां पर सारी रिफाइंड न्यूज आती है। साथ में तीन नंबर पे Instagram को ज्वाइन करना मत भूलना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अब आगे बढ़ते हैं और गाइज हम बात कर रहे थे राशि के फाइनेंशियल डेटा के बारे में। तो गाइस जो डेटा है वो तीन साल का पूरा पूरा और फिर सितंबर तक का, यानी कि सिक्स मंथ का डेटा यहाँ पे दिया हुआ है। सबसे पहले हम एसेट देख लेते हैं गाइस। तो एसेट जो है वो हमें अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। 2022-23 में काफ़ी नॉर्मल सही रहा, 2670 से सत्ताईस सौ अट्ठानवे तक का, लेकिन फिर बहुत ही शानदार जंप देखने को मिला है। 30 सितंबर तक 4058 करोड़ का इनके पास एसेट देखने को मिल रहा है, ठीक है। अगर जब यहीं पे रेवेन्यू की बात करें तो रेवेन्यू करीब 5930 करोड़ का था, उसके बाद फिर 9321 हुआ, फिर 9468 करोड़ का, और अभी सिर्फ सितंबर तक का ही डेटा देखें तो अराउंड 5473 हो गया है, ठीक है। तो अगर जो सिक्स मंथ में आने वाले ऐसे ही रेवेन्यू जनरेट करती हैं तो बहुत ही आसानी से 10,000 क्रॉस कर जाने वाला है, ठीक है, जो कि पिछले डेटा से यानी कि 2023 के रेवेन्यू से अच्छा ही होगा। पैट की बात करें तो 136 करोड़ का उन्होंने पैट बना था 2021 में, पैट का मतलब प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। उसके बाद फिर 182 का मतलब डिसेंट सी जंप है, लेकिन 182 से यहाँ पे आप देखोगे कि पैट डाउन होता हुआ दिखा है, ठीक है, रेवेन्यू बढ़ता दिखा है और पैट डाउन होता दिखा है, ये एक नेगेटिव पॉइंट आप कह सकते हो। और अगर जो हम सिक्स मंथ में देखें तो अराउंड 72 करोड़ का ही है वैल्यू, और अगर जो सेम यही मान के चलिए कि आगे अर्निंग कर रहे हैं तो अराउंड 140 या थोड़ा ज़्यादा कर लिया तो 150 तक हो जाएगा। अब आगे बहुत ही आउटस्टैंडिंग सा ग्रोथ दिखाते हैं, प्रॉफिट बना लेते हैं तो अलग बात है, अपने इस डेटा को पीछे छोड़ दें, ठीक है। मतलब जो इस पूरे तीन सालों में और ये जो छः महीने का डेटा है इसमें देखा जाए सबसे ज़्यादा 182 करोड़, तो मुश्किल ही है कि उसको छोड़े। लेकिन हाँ, ये कह सकते हैं 2023 से कंपैरिजन में अगर जो सिमिलर अर्न कर लिया तो एक अच्छा प्रॉफिट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसको आप कह सकते हो मिक्स सा डेटा है कि भाई फ्यूचर में क्या ही होगा, अभी हमें तो नहीं पता है कितना रेवेन्यू जनरेट करेगी या कितना प्रॉफिट जनरेट करेगी, लेकिन एक पॉजिटिव सा ही कह सकते हो यहाँ पे, क्योंकि इसको 2023 को पीछे छोड़ देने वाली है, ठीक है। गाइस नेटवर्थ की बात करें तो करीब 772 करोड़ का नेटवर्थ है, रिजर्व सरप्लस 686 करोड़ का है इस कंपनी के पास, ठीक है। बोरोइंग जो है वो 1395 करोड़ का है, जो कि एक दिक्कत हो सकता है इस कंपनी के लिए, मतलब काफी ज्यादा बोरोइंग है। तो जो ये मार्केट से पैसा उठा रहे हैं ये अपना कुछ बोरोइंग पे करने वाले हैं, ठीक है, एक फिक्स अमाउंट नहीं है, लेकिन मान लो 500 या 550 इन्होंने पे कर दिया तभी बहुत ही ज़्यादा बोरोइंग इस कंपनी के पास रह जाने वाली है। और इसकी अर्निंग से बोरोइंग बहुत ही हाई है, रिजर्व सरप्लस से भी डबल है, नेटवर्थ से भी डबल ही देखने को मिल रही है लगभग, ठीक है। तो यहाँ पे बोरोइंग मान लो इन्होंने 600 करोड़ ही जो है पैसा उठा रहे पूरा पूरा दे दिया, उसके बावजूद भी यहाँ पे अराउंड 800 करोड़ का बोरोइंग रह जाने वाला है, जो कि इसको एक लॉन्ग टर्म में दिक्कत देगा। गाइस यहीं पे देखो डेट टू इक्विटी रेशियो तो 1.53 है, अगर जो ये डेट टू रेशियो कम भी हो जाता है तो भी 0.5 से कमाने वाला है। तो यहाँ पे इसको देखते हुए सबसे पहले तो लॉन्ग टर्म का प्लान जो है था वो हम इसको इग्नोर करेंगे, क्योंकि अगर जो लॉन्ग टर्म में जाना भी है तो कम से कम मुझे लगता है कि यहाँ पे भाई एक साल डेढ़ साल के लिए प्लान बनाना पड़ेगा, उससे कम में तो नहीं, मतलब एटलीस्ट वन ईयर टू ईयर्स का मान के चलो, उससे कम में नहीं, क्योंकि जब तक बोरोइंग खत्म नहीं होगी तब तक कंपनी में इतना ग्रोथ देखने को नहीं मिलेगा और बोरोइंग काफी ज्यादा हैवी इनके ऊपर है। और मैंने 600 करोड़ का एग्जांपल माना है, उतना पूरा ये नहीं पे करने वाले हैं, ठीक है। तो ये एक प्रॉब्लम रह जाने वाली है। जो आरओई और आरओसी है वो भी 19.33 और 14.21 है, मतलब बहुत ज़्यादा ऐसे तोड़ू फोड़ू से ग्रोथ नहीं है, 15 के आसपास है ये कह सकते हो आप। तो यहाँ पे ओवरऑल जो सिनेरियो है वो एक छोटी लिस्टिंग गेन के लिए इस आईपीओ में बन सकता है, अदरवाइज यहाँ पे एक फैक्टर रह जाएगा रिस्क का कि भाई लिस्टिंग गेन में भी थोड़ा सा रिस्क और लॉन्ग टर्म में तो देखो फंस ही सकते हैं। अगर जो आप देखोगे इसके पी रेशियो तो वो भी कहीं ना कहीं महंगा है इसके पीयर से, और अगर जो आप इसके पीयर को देखने जाओगे तो लॉन्ग टर्म में कुछ ऐसा रिटर्न बना के दिया भी नहीं है खासा। और मुझे लगता है चार पाँच साल का डेटा देखोगे तो कुछ समझ में आएगा, वरना फिर फ्लैट फ्लैट सही कह सकते हो। तो यहाँ पर लॉन्ग टर्म वाला तो कैंसिल है, लिस्टिंग गेन के लिए जाना थोड़ा सा सुटेबल रहेगा, बट वो भी मैं लास्ट डे के लिए या फिर डे टू तक ही जाने की कोशिश करूंगा। डे वन पे या बोलूंगा डे टू पे भी फंसने जैसे सिचुएशन हो जाएगी जब तक बड़े प्लेयर नहीं आ जाते हैं। उसके साथ ही एक बार एंकर इन्वेस्टर की लिस्ट आ जाती है, उसमें कौन-कौन आ रहा है, ये सारी चीज़ें देखने के बाद ही सेफ रहने वाला है, ठीक है। फिलहाल आईपीओ में जो रिस्क फैक्टर थे वो मैंने आपके साथ साझा कर दिए हैं।
और इस वजह से इस आईपीओ में जो डिमांड है वो भी बहुत ज़्यादा नहीं है, ठीक है। और ये ग्रे मार्केट प्रीमियम जो है इसका, ये भी इतना ज़्यादा हाई नहीं है, इसी वजह से। यही सारी चीज़ें भाई जो भी डिमांड निकालता है वो सोच समझ के निकालेगा ना। तो करंट में जो gmp है वो हमें इस आईपीओ का करीब 65 टू 70 देखने को मिल रहा है, जिससे आपसे करीब 22% गेन अप्रॉक्सीमेटली होता है। तो मुझे जो लगता है इस आईपीओ के बारे में मैंने वो आपको क्लियरली बता दिया है। अब आप क्या करने वाले हो, क्या है आपका डिसीजन, कमेंट में बताना जरूर। क्या आप रिस्क लेने वाले हो या फिर सेफ प्ले करोगे, लास्ट डे या सेकंड डे आप सोचोगे कि भाई लगाएं या ना लगाएं, कैपिटल को प्रायोरिटी दोगे या फिर रिस्क लेके लगाओगे, कमेंट करके जरूर बताना। तो गाइस मिलते हैं हम अगली वीडियो में, करते हुए thank you watching guys, please tell this healthy and bye bye for now.